जय श्री कृष्णा। Laddu Gopal के भक्त में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ आने वाली एकादशी पापांकुशा एकादशी की व्रत महिमा की कथा लेकर आई हूँ। वर्ष में 24 एकादशी होती है, किंतु अधिक मास आने पर इनकी संख्या 26 हो जाती है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को ही पापांकुशा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस साल ये तिथि 16 अक्टूबर 2021 को पड़ेगी। तो चलिए जानते हैं इस एकादशी का क्या महत्व है। एक समय की बात है, एक गरीब व्यक्ति भिक्षा मांगकर जीवन यापन किया करता था। भिक्षा में जो भी मिलता उसी से अपना पेट भरता था। एक दिन उसे भिक्षा में कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ, वह जल पीकर ही सो गया। इस प्रकार उसने पृथ्वी लोक में अपना जीवन पूर्ण किया। अंत समय आया, उसे लेने यमलोक से दो दूत आए और उसे धर्मराज की सभा में ले गए। वहां चित्रगुप्त जी आए और उन्होंने यमराज जी से कहा कि इस व्यक्ति ने जीवन में ना कोई धर्म का कार्य किया है और ना ही अधर्म का, किंतु इसने एकादशी का व्रत रखा है, निराहार, वो भी पूरे जीवन काल में केवल एक। तब यमराज जी सोच में पड़ गए और वो उस व्यक्ति को लेकर देवराज इंद्र की सभा में गए और वहां गुरु बृहस्पति से पूछा। गुरु बृहस्पति ने बहुत सोचा और कहा, इसका उत्तर ब्रह्मा जी के पास तो अवश्य होगा, क्योंकि वे त्रिदेव का अभिन्न अंग हैं। तब गुरु बृहस्पति ने एक पालकी निकाली, उसमें यमराज सहित वो उस व्यक्ति को लेकर ब्रह्मलोक पहुंचे और उन्हें सब कुछ विस्तार से बताया। तब ब्रह्मदेव ने कहा, हम सब मिलकर भगवान श्री हरि विष्णु जी के पास चलते हैं, क्योंकि इस व्रत की क्या महिमा है ये तो वही बता सकते हैं। तब ब्रह्मा जी सहित सभी पालकी में बैठे और वैकुंठ को गए। वहां चार भुजाओं वाले शेषनाग पर विराजमान भगवान की अति सुंदर छवि को देखकर सभी हाथ जोड़कर भगवान की स्तुति करने लगे और उनसे इस प्रश्न का उत्तर जानना चाहा। तब भगवान विष्णु ने कहा कि एकादशी व्रत की कुछ ऐसी महिमा है कि स्वयं यमराज, गुरु बृहस्पति और ब्रह्मदेव अनजाने में रखे गए एक व्रत पर एक व्यक्ति को पालकी में बिठाकर मुझ तक ले आए हैं। ऐसा महत्व है एकादशी व्रत का, निस्वार्थ भाव से किया गया व्रत। तो बोलो विष्णु भगवान की जय। तो उम्मीद करती हूँ एकादशी व्रत की महिमा या महत्व जानकर आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। साथ ही चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की जानकारियाँ आप तक लाती रहूँ। हरे कृष्णा।